बिहार के सरकारी स्कूल का नाम आए तो उदास और सवालों से भरे चेहरे आपको पहले ही देखने को मिल जाएंगे क्योंकि बिहार सरकार भले ही सिक्षा की गुनवतास सुधारने की बात कहती आई हो लेकिन सच्चाई जमीनी स्तर पर कुछ और ही है और ठीक इसके उलट है जानकारों की माने तो सरकारी स्कूल की बदहाल विवस्था के लिए जितने जिम्मदार हम सरकार को ठहराते हैं उतने ही जिम्मदार सिक्षकों को भी ठहराना जाएए क्योंकि सरकार के अधीन होकर भी सभी सरकारी स्कूलों की पढ़ाई विवस्था को देखकर आप भी जवाल जरूर पूछेंगे कि आखिर देवश के भविश्य के साथ इतना बड़ा खिलवार क्यों लेकिन रहात की बात ये है कि भले ही बिहार सरकार कई माईनों में विफर रही है मगर कोशिश नरंतर जारी है ताकि स्कूल और छात्र दोनों की स्थिर में सुधार हो सके इसी कड़ी में एक सकरात्मक कदम सरकार ने अब उठाने का निर्णलिया है जुसके तहती अब बिहार के प्रारंभिक वद्यालियों में कारेरत सिक्षकों को स्पोकेन इंगलिश की ट्रेनिंग दी जाएगी ट्रेनिंग में एक सत्र तीन घंटे का होगा प्रसिक्षत सिक्षक अपने ट्लास्रूम में बच्चों को अंग्रेजी दक्षिता लाने है तू अपनी मात्र भाषा में अंग्रेजी बोलने सीखने का ग्यान देंगे पहली से आठवी कक्षा तक के सिक्षकों को स्पोकेन इंगलिश का प्रसिक्षन दिलाने के लिए S.C.E.R.T. लिप फॉर्ड और मेरिको लिमिटेड के बीच M.O.U. पर करार हुआ है इस मौके पर वभाग के अपर मुख्य सचिव संजे कुमार, सचिव, असंगबा, चुबा, आओ और प्रास्मिक सिक्षान दैशक अमरेंदर प्रसाद सिंख समेत अन्य अधिकारी मौजूद थे जिसकी मदद से पहले सिक्षक अंग्रेजी बोलना सीखेंगे और फिर ओनलाइन परिक्षा में शामिल होंगे इस दोरान जो भी सिक्षक उत्तिर न होंगे उन्हें सोर्टिफिकेट देने का काम किया जाएगा आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि अंग्रेजी सीखो और सिखाओ अपनी मातरी भाषा कारिक्रम के तहन सिख्षा वभाग ने सिख्षकों को स्पोकेन इंग्लिश के लिए जिस मेरिक को एजन्सी से करार किया है वो सिख्षकों को यह ट्रेनिंग निश्चुल के देने वाला है जाने कि इसके एवज में विहार सरकार एजन्सी को कोई विद्धिय मदद नहीं दे रही है अलाकि ट्रेनिंग के बदले लिप फॉर्ड वर्ल्ड संस्था को मेरिको राशी मुहाया कराएगी वही अगर हम सिख्षकों को दिये जाने वाले ट्रेनिंग की बात करें तो MOU होने के बाद एजन्सी द्वारा चालू सेक्षनिक सेतर 2021 से चरनबध तरीके से सिख्षकों का ग्रुप बनाकर ओन्लाइन ट्रेनिंग दिसंबर से शुरू किया जाएगा जो की तीन वर्षों में पूरा होगा जुसे बिहार के सरकारी स्कूल में पढ़ाने वाले सिख्षकों की किस्मत तो बदलेगी ही साथी इनके नेट्रुत्व में पढ़ने वाले चात्रों का भविश्य भी उजवल होगा क्यूकि बिहार बोट से कई होनार चात्र भी निकले हैं लेकिन इन सब में एक समस्या होती है अंग्रेजी बोलने और समझने की कमी अन्य सभी विश्यों में महारत हासिल करने में सक्षम यह चात्र अंगरेजी के छेत्र में मातर खा जाते हैं क्योंकि पठन-पाथन में अंगरेजी को उतना महत्वतों नहीं दिया जाता साथी बोल्चाल में भी सिक्षक अंगरेजी का इस्तमाल नहीं करते जिसकी कारण चात्रों को अपने आगी के सेक्षनिक करियर में परिशानियों का सामना भी उठाना पड़ता है हाला कि बिहार सरकार के इस पहल से उमीद यही की जा रही है कि आने वाले समय में बिहार के सरकारी स्कूलों की ववस्ता अभी की तुलना में और ज्यादा पहतर होगी इसके साथ ही आज के इस वीडियो में वस इतना ही तब तक हे लिए धन्यवाद